तो दोस्तों welcome back एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raja cricket prediction में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे BIG BASH लीग 2022-23 के मैच नंबर 6 के बारे में, जो खेला जाएगा 17 दिसंबर 2022 Perth Scorchers और Sydney Sixers के बीच में। ये खेला जाएगा एक बज के पैंतीस मिनट से और इसका जो वेन्यू रहेगा, जो ग्राउंड रहेगा, ये पर्थ में खेला जाएगा, यानी पर्थ के होम ग्राउंड में ये मैच खेला जाएगा। तो सबसे पहले वीडियो आप लास्ट तक देखें, पाँच से छः मिनट की वीडियो है। इस वीडियो में आपको पता चलेगा कौन-कौन सी प्लेइंग इलेवन खेलेगी, कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है, कौन सी टीम वीक है, कौन सी टीम में कौन से खिलाड़ी अच्छी परफॉर्मेंस करने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो पूरा देखें। तो सबसे पहले आप हमारा WhatsApp नंबर सेव कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे, eight four four seven nine three five three nine seven. Telegram पर आप हमें फॉलो करें, टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हम आपको प्रोवाइड कराएंगे winning team, team winning chances और DREAM11 की टीम। ठीक है, तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिए और वीडियो पूरा देखें लास्ट तक। सबसे पहले आते हैं हम सिडनी सिक्सर की तरफ। तो को सिडनी सिक्सर अभी एक मैच खेली है, एक मैच हार चुकी है, एक ही मैच हुआ है इसका, एडिलेड ने इसे हराया था। तो सिडनी सिक्सर से वापसी करेगी, अच्छी टीम है। ठीक है, तीन बार की विजेता रही है, जैसे कि मुंबई और चेन्नई विजेता हैं आईपीएल की ज़्यादा, वैसे ही पर्थ और सिडनी सिक्सर ये दोनों ही इसकी BIG BASH की विजेता रही हैं। पर्थ चार बार जीती है, सिडनी सिक्सर तीन बार जीती है, कप यानी खिताब अपने नाम किया है। तो इसकी जो ओपनिंग है बहुत अच्छी है, जोश फिलिप हैं और कर्टिस पीटरसन है, बहुत ताबड़तोड़ बल्लेबाज हैं दोनों। और जेम्स विंस वन डाउन पर आते हैं, पारी को संभाल भी लेते हैं और तेज़ हिटिंग भी कर लेते हैं। इसके बाद आते हैं मोइस हेनरिक्स, इस टीम के कप्तान हैं, अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, तेज़ बल्लेबाजी भी कर सकते हैं, स्लो भी कर सकते हैं। नंबर पाँच पर हैं जॉर्डन सिल्क, इस टीम की जान है जॉर्डन सिल्क, तीस चालीस पैंतालीस रन की पारी हमेशा खेलते हैं, अच्छे बल्लेबाज हैं। इसके बाद हैं डैनियल क्रिश्चियन और हैडन खेर। देखो डैनियल क्रिश्चियन आपको पता होगा एक दो मैच उड़ाते हैं, बहुत अच्छी पावर हिटिंग करते हैं, तीस पैंतीस गेंदों में सत्तर पचहत्तर रन मारते हैं, तो एक इनकी पारी इनके बल्ले से कभी भी आ सकती है वो पारी। इसके बाद आते हैं हैडन खेर, ये भी बॉलिंग ऑलराउंडर है, बल्ला घुमा लेंगे लेकिन बॉलिंग है करते हैं ये। इसके बाद आ जाते हैं इनकी मेन गेंदबाजी पर सीन अबॉट और वैन डॉसिस, स्टीव कॉफ़ी और इजराहुल नबीन, ठीक है ना, इजराहुल हक नवीद। देखो ये इजराहुल हक नदीब नवीद ये हैं अफगानिस्तान के स्पिनर हैं, बहुत अच्छी गेंदबाजी कराई थी पिछले मैच में। स्टीव ओकॉफी भी स्पिनर हैं, बहुत अच्छी गेंदबाजी कराई थी। तो दोनों स्पिनर इस टीम की जान है, प्लस तीन इसके फास्ट गेंदबाज हो गए। तो ये पूरी मतलब एक संतुलित टीम है, ऐसा नहीं है कि एक मैच हार गई तो ये वापसी नहीं कर पाएगी। पूरा मुझे यकीन है कि ये टीम वापसी करेगी और एक अच्छा मैच ये होने वाला है। दोनों ही बहुत बढ़िया टीमों के बीच मुकाबला है।
अब आगे चलते हैं Perth Scorchers की तरफ। इस टीम की जो ओपनिंग करेंगे अभी इस BIG BASH में पहला मैच खेलेगी ये पर्थ, अभी नहीं खेली है, कुछ चेंजेस हुए हैं। जैसे कि ओपनिंग इसकी करेंगे एडम लिथ और जॉस इंग्लिस, इनकी ओपनिंग करेंगे। ये फैफ डुप्लेसिस को भी भेज सकते हैं ओपनिंग पर, फिर जॉस इंग्लिस नीचे भी आ सकते हैं। तो यही इनकी ओपनिंग रहेगी, या वन टू डाउन में चेंज हो सकता है। फिर नंबर दो पर हैं एस्टन टर्नर, ये इसके कप्तान साहब हैं, बहुत अच्छी फॉर्म में रहते हैं, BIG BASH में हमेशा अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं टीम के लिए, टीम को जिताते भी हैं। इसके बाद निक हॉम्सन एक नवयुवक हैं और मतलब एक बल्लेबाज हैं, बैट्समैन के तौर पर खेलेंगे, पहली बार खेलेंगे शायद इस टीम में ये। इसके बाद है कैमरून ग्रीन, देखो ये बहुत तेज़ खेलते हैं, इनके शॉट आपने देखे होंगे और ये बॉलिंग भी करा लेते हैं, ऑलराउंडर हैं। इसके बाद आते हैं एस्टन अगर, ठीक है, ये भी मतलब मैं से तो मैन स्पिनर बॉलर हैं, लेकिन ये बल्ला घुमा लेते हैं, तो ये मान के चलो कि सात नंबर तक इनके पास बल्लेबाजी है। और ये टीम लगती ऐसे ही है हमेशा से कि यार छः बल्लेबाज है, पांच गेंदबाज हैं, कोई बड़ा नाम नहीं है, ठीक है, और ये फिर भी जीत जाती है। पिछली बार इसमें मिशेल मार्श थे शामिल, देखा होगा आपने, ठीक है ना, थोड़ी सी चेंज हुई है टीम में। इसके बाद आते हैं टाइल मिल्स, इसके बाद जेसन बेहरेनडॉर्फ, एंड्रू टाई जो कि बहुत अच्छी फॉर्म में है, पीटर हेडजोगुलू, ये आपने इनका एक्शन देखा होगा, नाचते नाचते बॉलिंग कराते हैं, स्पिनर हैं, लेकिन इनकी गेंदबाजी बहुत अच्छी होती है और ऑस्ट्रेलिया की वहाँ की पिच पर और इनका खुद का ही मतलब पूरा देश है, तो ये अच्छी परफॉर्मेंस वहाँ पर करेंगे। इसके बाद आप आ जाइए PITCH REPORT की तरफ। PITCH REPORT की नज़र डालते हैं तो पर्थ स्टेडियम देखो आपको पता होगा हमेशा से ही एक मतलब अच्छा रहा है, फेमस ग्राउंड रहा है। अभी तक टोटल जो मैच यहाँ पर खेले गए हैं वो 21 खेले गए हैं, 21 मैच खेले गए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट 13 बार जीती है, 13 टाइम, बैटिंग सेकंड जो है वो आपकी 8 बार जीती है, यानी टोटल 21 मुकाबलों में 13 बार फर्स्ट बैट जीती है, 8 बार सेकंड, यानी कह सकते हैं कि यहाँ का जो ग्राउंड है थोड़ा फेवर करता है फर्स्ट बैट के लिए, तो हो सकता है कि यहाँ पर टीम जीत कर पहले बल्लेबाजी चुनना पसंद करे। इसके बाद आप एवरेज स्कोर की तरफ देखिए तो एवरेज स्कोर 167 है, यानी कि यहाँ पर रन पड़ेंगे, एक सौ सड़सठ एवरेज है, तो ये मान के जो सत्तर पचहत्तर का स्कोर यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है, 80 भी जा सकता है। इसके बाद हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो हाईएस्ट स्कोर 213 है जो पर्थ ने बनाया था 3 विकेट के नुकसान पर। लोएस्ट स्कोर की बात करें सबसे कम पर्थ का है, वो भी उनासी रन पर ऑल आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो बिलो स्कोर 150 यानी 150 से नीचे 4 बार बना है। स्कोर बिटवीन 150 एंड 169 यानी 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच 4 बार बना है। स्कोर बिटवीन 170 एंड 189 यानी 170 से एक सौ नवासी के बीच 10 बार बना है, यानी 21 में से 10 बार 170 प्लस स्कोर पड़ा है। इसका मतलब बल्लेबाजी को सपोर्ट करता है ये विकेट। एवरेज स्कोर की बात करें जो सबसे हाईएस्ट है 190 प्लस, वो 3 बार बना है, यानी 21 मैचों में से 3 बार स्कोर 190 प्लस भी गया है, यानी 200 के समथिंग। तो आपको बैटिंग अच्छी देखने मिल सकती है यहाँ पर, तो मज़ा आएगा मैच में। अब बात करते हैं हेड टू हेड मुकाबलों की। देखो हेड टू हेड में टोटल 23 मुकाबले हुए हैं, तेईस मुकाबले में से Perth Scorchers भारी रही है, तेरह मुकाबले जीती है, सिडनी सिक्सर नौ मुकाबले जीती है, ठीक है ना। तो ये नहीं है कि मुकाबले अगर ये ज़्यादा जीती है तो ये मैच जीत जाएगी या ये कम जीती है या हार जाएगी, नहीं। टीमें चेंजेस हुई हैं, बहुत सारी चेंज हुआ है टीम में, बॉलिंग में, बैटिंग में, हर चीज़ में, ठीक है ना। और रिकॉर्ड जितने भी पुराने होते हैं टूटने के लिए होते हैं, तो ये इस रिकॉर्ड पे मत जाना, ये मैच मज़ेदार होने वाला है। अब एक बार नज़र डाल लेते हैं की प्लेयर्स के पर कि कौन कौन सी टीम में कौन कौन से की प्लेयर्स अहम रोल निभाएंगे। ये की प्लेयर्स मैं देता हूँ जो प्लेइंग इलेवन DREAM11 खेलते हैं उनके लिए। तो सिडनी सिक्सर्स में देखो जॉब फिलिप हैं, जेम्स विंस हैं, मोइस हेनरिक्स हैं, जॉर्डन सिल्क हैं, ये बल्लेबाजी में अपना की प्लेयर्स रहेंगे, अच्छी परफॉर्मेंस देंगे। इसके बाद बॉलिंग में स्टीव कॉफी, इजराहुल हक, नवीद, ये आपको बॉलिंग में अच्छी परफॉर्मेंस देंगे और देते आए हैं। पर्थ की बात करें तो पर्थ में Adam Lyth, Faf du Plessis, Josh Inglis, Ashton Turner, ये चारों आपको बल्लेबाजी के तौर पर मिलेंगे आपको की प्लेयर्स में अच्छी परफॉर्मेंस देते हुए। और बॉलिंग में एंड्रू टाई और एस्टन अगर, ये दोनों अच्छी गेंदबाजी कराएंगे। तो ये की प्लेयर्स हो गए। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को ऑन कर लें, जिससे कि और भी वीडियो मैं आपके लिए बनाऊं तो उसका notification आपको मिलता रहे। विनिंग टीम ऑन टेलीग्राम और WhatsApp, विनिंग टीम हमारी टेलीग्राम WhatsApp पे मिलती है, तो WhatsApp नंबर सेव कर लें eight four four seven nine three five three nine seven, चौरासी सैंतालीस तिरानवे तिरपन सत्तानवे। और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है हमने, वहाँ जाकर आप ज्वाइन कर लो, हमारा काम देखो, काम आपको पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।